दुनिया पर्विच्य मनुख दे पले लई उस दे विकास लई अनेका चिंतन पेदा हुए लेकन सिख चिंतन दी आपनी एक वक्री पिशान है अज ये मैसूस कर सागदे हैं के गुरू साहबान ने सिख चिंतन दे विकास लई आराम पतां गुरू नानक देव ने कीता लेकन उन्ना ने नाल नाल अपने समय तुम पहला दे जो चिंतक सी उन्ना दी बाणी भी एकत्र किती और उस बाणी नूँ एकत्र करके बाबा पागतर विदास जी गुरू कबीर जी उन्ना सारे जी बाणी एकत्र करके उन्ना ने अग्गे गुरू अंगत देव जी नूँ दिती और गुरू अंगत देव जी ने ये सारी बाणी एकत्र करके गुरू नानक समेत गुरू अमरदास तक गुरू रामदास तक ते फेर ग गुरू अर्जन देव जी नू संकेत मिलतु किया शी पहले ही गुरू नानक शाब तो जदो उनने सिद गोश्ट विच सिद्धा दे ऐस सवाल दा जवाब यह उन देता शी उनना पुछे शी के तो अड़ा गुरू को ने ता गुरू नानक शाब ने जवाब देता शी के शब्दनू सारे विकास देवेच ही ऐन समझाए जानदा के सब्तों पहला शब्दी उत्ती हुई सब्दी शक्ती उत्पन हुई और शब्द रही अगों को जी कैन दी जोगतमनुक नू पैदा हुई इस तरह अशी यह समझ सकदेया के गुरू साब ने एक संकेत देदता श शक्ती के सिकh जगत दासिकh जड़ा चिंतन है ओ शब्द रूप प च हेगा वो स्रीर रूप पर कुछ समय तक चलेगा शब्द अंदर एक जोट है जरी लगातार जल्दी है जरी खिंडरी हुई जिन्दगी नू एक थां एक मांचुते कठे हूंदा सहारा दिन्दी है और इसे वेख सागदे हैं कि इसे गल नू गुरू अमरदास जी ने आपनी बाणी विच दोहराया जो उनने कहे कि बाणी गुरू है बाणी विच बाणी अमरत सारे गुरू बाणी कह सेवक जन्माने इस तरह एजड़ा उनने दा कॉंसेप्ट है यह अगे तुर्दा तुर्दा जो गुरू अरजन देव जी तक पहुंचा तो गुरू अरजन देव जी ने एक एहद एक मन बनाया के अजिये सारी बाणी नूँ एक कत्र करके एक गृंथ दी सरजना करनी है उनने यह सारे दा संपादन करके ओस नू ना देता आद गृंथ और दरबार साब अमरसर दी अमारत जड़ी पहलना उत्यार कर चुके सी उत्हे दी स्थापना कीती तो इस तरहां सेख पंथ एक पवित्र ग्रंथ वाला तो एक पवित्र केंद्र वाला पंथ बन गया यह जड़ी सारा विकास है एनू करन दे पिछे उनन दे एक मनशा सी के जंदगी बेट जो उत्थल पुत्थल पैदा हुई है जो संक्ट पैदा हुए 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 हु था वांजेडियाने ओखड़ चुकियाने तो उना दे चित चेसी के ए जड़ा चार पांच सो बने ज़े चिंतका दीवाणी है उदे तो सेद लेके मनुख बदल सागदा और उना दे मानुवेचे मैसूस हुंदा सी के जड़ा मनुख्दा मुकमल रूप है उदी जो संपूर उन्ता है उस दी जो असर बंतर खुदाने प्रमात्माने राबने अकाल पूर्ख ने बना के पेज कृजघ दी है क्योंकि उदे विचाड़े ऊदे तो इकाल पूर पूर ने भिचाड़े श्यतानी शक्तियाई यदि tes आप और है व उस तरदिया ब्राइश Яजादियान जि सिद्धे तोरते मनुखी सरीर नाड नहीं है क्योंकि मनुखदी होंद करले सरीर करके नहीं है मनुखदी होंद तेने चीज़ां दी कंबिनेशन है कोडिनेशन है वो जड़ी कोडिनेशन है कंबिनेशन है वो कादे वेचे आतान मान ते आत्मा इनों असी अंग्रेजी कह सकते हैं बार ही माईंड़ सोल इनसारां दा एक्विलिब्रम बढ़ना चाहिज़े ज़न यह कुली इक्विलिब्रम तरक जयन दा बारले प्रैशर करके बुरहियां करके मुश्क्राइज करके ज़ने ही चाहिए कि ऑखे निदो कहा किया है कि जटो डश्मन जड़ा है इस बैलेंस नुँए सें पॉघाल देंदा शर्णा था एक सूर्थानुपांग कर दिंदा है इस दे स्मतोर नुण वघास देंदा इस दे बेंच विगन बन जानदा है समतोर दे बेंच ता मनोक देड़ा है उनां वह झातario identity is such a negative पाति नोज़कर जानवाल Amen श्रून ब्त्रफ ने एस ना प invol sensitive ऌहाँ पैदा उन्म रोक्ने नगीष नापके वह ऊनु रोकन लेइंड नां कांड आके विछ फस्जन्द है उसनों रोकन लई ये नमव जार जिता के एजड़ा कंबीनेशन है मन दी शक्ति जो है इसनों काबू रखना बहुत जरूरी है क्योंकि स्रीर दी शक्ति असलवेच कहरी शक्ति नहीं है मन दी शक्ति ही अंदर जदों एकसर होके कम कर दिया तो मनुख कुछ भी कर सक्दा बे अंत अपार प्रमात्मा दा हिस्सा बन सक्दा है उस देनार जूड़ सक्दा है और मनुख देनार जुड़ियां हुई ये जड़ियां माडियां आद ताने उन्हाफ छार सक्दा गुलामीई दों संगल जन्हाँ जना प div मुषन जना तू जन बहुत जहां करानु छाड़ के मुक्ति लबन दी गल हुंदी रही जोगिया नाथाने सिद्धाने चार पांच सदियां उत्री पार दे उत्रे अपने एस विचार नाड एक तरह दे नाड खालबली में चाही रखी के देड़ा ग्रेस्त जीवन है एही बनाईयां दा कारण है इसनों छट देओं बुद्ध तरमबलों भी ये क्या गया कि छामा ही एक लियां सब का सिदा कारण है मनों काम नावा ही सब का सिदा कारण है कोशाद तक एक अला किसे हाद तक जदों तुसीं संक्ट दा समना नहीं करना चाहूं दे जदों तुसीं ग्रिस्त विच आए हु पुप दो पारोगे हरी